नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी हिंदी टीचर हूँ। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो का दसवां पाठ अपूर्व अनुभव पढ़ाऊँगी। तो आइए इसके बारे में, इस पाठ के बारे में जानते हैं। तोतो चाँद विश्व साहित्य की एक अमूल्य निधि है, जो मूलतः जापानी भाषा में लिखी गई है। निधि माने खजाना, अमूल्य खजाना है। इसका अनुवाद विश्व की कई भाषाओं में हो चुका है। यह एक ऐसी अद्भुत पाठशाला और उसमें पढ़ने वाले बच्चों की कहानी है, जिनके लिए रेल के डिब्बे कक्षाएँ थीं। गहरी जड़ों वाले पेड़ पाठशाला का गेट, शाखा बच्चों के खेलने के कोने। इस अनोखे स्कूल के संस्थापक थे को श्री कोबायाशी। लेखिका स्वयं इस स्कूल की छात्रा थीं। उन्हीं के बचपन के अनुभवों पर आधारित है पुस्तक तोतो चाँद का यह अंश अपूर्व अनुभव। तो इसकी लेखिका कौन है? तेत्सुको कुरियानगी कुरियानागी। और उसका अनुवाद किसने किया है? पूर्वा याज्ञिक कुशवाहा। तो आइए बच्चों इस कहानी को पढ़ते हैं। सभागार में शिविर लगने के दो दिन बाद तोतो चाँद के लिए एक बड़े साहस करने का दिन आया। इस दिन उसे यासुकी चाँद से मिलना था। इस भेद का पता ना तो तोतो चाँद के माता पिता को था, ना यासुकी चाँद के। उसने यासुकी चाँद को अपने पेड़ पर चढ़ने का न्योता दिया था। तोमोए हरेक बाग बच्चा बाग के एक एक पेड़ को अपने खुद के चढ़ने का पेड़ मानता था। तोमोए में क्या था कि हर बच्चा एक एक पेड़ को अपने खुद के लिए चढ़ने का पेड़ मानता था। मतलब ये मेरा चढ़ने का पेड़ है, ये मेरा पेड़ है। तोतो चाँद का पेड़ मैदान के बाहरी हिस्से में कुहोन बुत्सु जाने वाली सड़क के पास था। बड़ा सा पेड़ था। उसका चढ़ने उसका चढ़ने जाओ तो पैर फिसल फिसल जाते, पर ठीक से चढ़ने पर ज़मीन से कोई छः फुट की ऊंचाई पर एक द्विशाखा तक पहुंचा जा सकता था। मतलब द्विशाखा यानी दो शाखाएँ। बिल्कुल किसी झूले सी आरामदायक जगह थी, आरामदेह जगह थी। मतलब वो जो द्विशाखा जो जहाँ पे दो शाखाएँ छट रही थी ना, वो वहाँ पे जब पहुँचते थे तो बहुत ऐसा लगता था जैसे झूले की तरह आराम मिल रहा हो। तोतो चाँद अक्सर खाने की छुट्टी के समय या स्कूल के बाद ऊपर चढ़ी मिलती। वहाँ से वह सामने दूर तक ऊपर आकाश को या नीचे सड़क पर चलते लोगों को देखा करती थी। बच्चे अपने अपने पेड़ को निजी संपत्ति मानते थे, मतलब अपनी खुद की संपत्ति मानते थे। किसी दूसरे के पेड़ पर चढ़ना हो तो उससे पहले पूरी शिष्टता से माफ़ कीजिए, क्या मैं अंदर आ जाऊं, पूछना पड़ता था। यासुकी चान को पोलियो था, इसलिए वह ना तो किसी पेड़ पर चढ़ पाता था और ना किसी पेड़ को अपनी निजी संपत्ति मानता था। यासुकी चैन जो था उसको क्या था, पोलियो था, इसलिए वह पैर में पोलियो के कारण किसी भी पेड़ पे नहीं चढ़ पाता था और अपनी किसी भी पेड़ को अपनी संपत्ति भी नहीं मानता था। अतः तोतो चान ने उसे अपने पेड़ पर आमंत्रित किया था और तोतो चान का अपना निजी पेड़ था तो उसने उसको अपने पेड़ पर आमंत्रित किया था। आमंत्रित यानी बुलाया था, पर यह बात उन्होंने किसी से नहीं कही, क्योंकि अगर बड़े सुनते तो ज़रूर डांटते। तो उन्होंने किसी को भी, ना अपने मम्मी पापा को, किसी बड़े को भी नहीं बताई। घर से निकलते समय तोतो चान ने माँ से कहा कि वह यासुकी चान के घर डेनेन चोफू जा रही है। चूँकि वह झूठ बोल रही थी, इसलिए उसने माँ की आंखों में नहीं झांका। जब हम किसी से झूठ बोलते हैं तो उसकी नज़रों में, आंखों में आंखें मिलाकर नहीं देख पाते हैं, क्योंकि हम झूठ बोल रहे होते हैं। वह अपनी नज़रें जूतों के फीतों पर ही गड़ाए रही। तो ऐसे ही क्या हुआ, जो वो तोतो चान थी वो भी अपनी माँ की नज़रों में नज़रें नहीं मिला पाई। वह अपनी नज़रें जूतों के फीतों पर ही गड़ाए रही। रॉकी उसके पीछे पीछे स्टेशन तक आया। जाने से पहले उसे सच बताए बिना तोतो चान से नहीं रहा गया। मैं यासुकी चान को अपने पेड़ पर चढ़ने देने वाली हूँ, उसने बताया। जब तोतो चान स्कूल पहुंची तो रेल पास उसके गले के आसपास हवा में उड़ रहा था। यासुकी चान उसे मैदान में क्यारियों के पास मिला। गर्मियों की छुट्टियों के कारण सब सूना पड़ा था। यासुकी चान उससे कुल जमा एक ही वर्ष बड़ा था, पर तोतो चान को वह अपने से बहुत बड़ा लगता था। तोतो चान को यासुकी चान बहुत बड़ा लगता था। जैसे ही यासुकी चान ने तोतो चान को देखा, वह पैर घसीटता हुआ उसकी ओर बढ़ा। वह पैर क्यों घसीट रहा था? क्योंकि उसके क्या था, पोलियो हो गया था पैर में। उसके हाथ अपनी चाल को स्थिर करने के लिए दोनों ओर फैले हुए थे। आपने देखा है ना बच्चों, जिसके पोलियो हो जाता है तो वो अपने पैरों को घसीट घसीट कर दोनों हाथों के सहारे चलता है। तो उसी प्रकार यासुकी चान भी चल रहा था। तोतो चान उत्तेजित थी। वे दोनों आज कुछ ऐसा करने वाले थे जिसका भेद किसी को भी पता ना था।
तो वो क्या करने वाले थे? वो क्या कर रही थी? तोतो चान यासुकी चान को अपने पेड़ पर चढ़ाना चाहती थी और इस बात का किसी को भी पता नहीं था। वे दोनों आज कुछ ऐसा करने वाले थे जिसको किसी को भी पता ना था। वह उल्लास में ठिठियाकर हंसने लगी। वह खुशी में ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। यासुकी चान भी हंसने लगा, वो भी खुश था। तोतो चान यासुकी चान को अपने पेड़ की ओर ले गई और उसके बाद वह तुरंत चौकीदार के छप्पर की ओर भागी, जैसा उसने रात को ही तय कर लिया था, जो उसने रात को ही सोच लिया था। वहाँ से वह एक सीढ़ी घसीटती हुई लाई। देखो, जैसे ये सीढ़ी होती है ना, उसको वो घसीट कर लेके आई क्योंकि वो छोटी थी। उस तने के सहारे ऐसा लगाया जिससे वह द्विशाखा तक पहुँच जाए। उसने उस सीढ़ी को, देखो ये दो शाखाएँ हो रही है ना पेड़ में, ऐसा लगाया उसने इस सीढ़ी को कि वो जो सीढ़ी है वो द्विशाखा तक पहुँच जाए। वह कुर्सी के ऊपर चढ़ी और सीढ़ी के किनारे को पकड़ लिया। कुर्सी से ऊपर चढ़ी और उसने क्या किया, तोतो चान ने कुर्सी लगा के ऊपर चढ़ गई और सीढ़ी के किनारे को पकड़ लिया। तब उसने पुकारा, ठीक है, अब ऊपर चढ़ने की कोशिश करो। यासुकी चान से कहा कि तुम आप ऊपर चढ़ने की कोशिश करो। यासुकी चान के हाथ पैर इतने कमज़ोर थे कि वह पहली सीढ़ी भी बिना सहारे के नहीं चढ़ पाया। इस पर तो तोतो चान, इस पर तोतो चान नीचे उतर आई और यासुकी चान को पीछे से धकियाने लगी, धक्का देने लगी। पर तोतो चान थी छोटी और नाजुक सी, इससे अधिक सहायता क्या करती, पर वह क्या थी, छोटी सी लड़की थी और इससे ज़्यादा वो क्या मदद कर सकती थी। यासुकी चान ने अपना पैर सीढ़ी से हटा लिया और हताशा से सिर झुकाकर खड़ा हो गया। अब उसने क्या किया, पीछे हट गया और हताश हो गया, निराश हो गया, सिर झुक के मैं नहीं चढ़ सकता, और सिर झुकाकर खड़ा हो गया। तोतो चान को पहली बार लगा कि काम उतना आसान नहीं है जितना वह सोचे बैठी थी। अब क्या करे वह? अब उसको मैं आए अंदाज़ा लगा कि यह काम इतना सरल नहीं है जितना कि वो सोच रही थी कि फटाफट न सीढ़ी लगा के उसको चढ़ा देगी। अब वो सोचने लगी कि अब वह क्या करे। यासुकी चान उसके पेड़ पर चढ़े, यह उसकी हार्दिक इच्छा थी, वो मतलब दिल से चाहती थी। यासुकी चान के मन में भी उत्साह था, वो भी चढ़ना चाहता था। वह उसके सामने गई। उसका लटका चेहरा इतना उदास था कि तोतो चान को उसे हंसाने के लिए गाल फुलाकर तरह तरह के चेहरे बनाने पड़े। वो इतना निराश हो गया था, हताश हो गया था और इतना उदास था कि उसको हंसाने के लिए तोतो चान को कई तरह के चेहरे बनाने पड़े। ठहरो, एक बात सूझी है। फिर उसको एक आइडिया आता है। फिर वह चौकीदार के छप्पर की ओर दौड़ी और हर एक चीज़ उलट पुलट कर देखने लगी। तो बच्चों, आज मैं आपको इतना ही पढ़ाऊंगी। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि उसको क्या आइडिया आता है, इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। धन्यवाद।